आप लोगों में किन किन लोगों के पास वोटर कार्ड हैं एक बार हाथ उठाइए आप लोगों में से 15% लोग जब वोटिंग के लिए जाएंगे तो ये पाएंगे कि आपका वोटर कार्ड वहां मुझुद नहीं रहेगा और आप वोट नहीं कर पाएंगे मेरी एक सौट्वेर डेलोप्मेंट कंपनी है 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 हैदरबाद में हमारा काम है इमेज को टेक्स्ट में कनवर्ट करना अगर आप ये बैनर की फोटो मुझे दे देंगे तो मैं आपमें ये पूरा टेक्स निकालके टेक्स फॉर्माट में दे दूँगा मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आपको किसी तरह की दरोत है अगर वो सोशल बेनिफिट करता है तो हम लोग विदाउट एनी चार्जेस आपको टेक्नॉलजी की मदद करेंगे हैदराबाद में बैटे हुए मुझे पता चलता है कि ओकला के गफार कॉनली में कुन से घर से वोटर गायब है इसलिए पता चल जाता है कि एलेक्शन कमिशन वेबसाइट में PDF एलेक्टोरियल रोल्स रहते हैं एलेक्टोरियल रोल्स को हम लोग डाउनलोड करते हैं वो भी एक इमेज है एक तस्वीर है पैथान प्रोग्रामिंग के जरिए हम लोग उस तस्वीर को टेक्स में कनवर्ट करते हैं एलेक्टोरियल र जाता है मिसाल के तोर पे वोटर सीक्वेंस नंबर वन है वहां पे वोटर एडिया है आदमी का नाम अब्दुल समध है उनका गली का नाम है और घर नंबर है तो उसके बाद घर नंबर और गली का नाम जब हम मिलवा देते हैं तो हम लोगों को युनीक घर पता चल जाता है और कौन से घर में कितने वोटर्स हैं वो पता जल जाता है। मैंने ये काम शुरू किया गुजरात के एलेक्शन्स के बाद। गुजरात के असंबली एलेक्शन्स जो 2017 में हुए थे, वहाँ पे 16 जगाओं पे बीजेपी ने जीती थी सिर्फ 3,000 के मेज़ॉर्टी से। मिसाल के तोर पे आप गुजरा ले लीजिए, गुजरा में बीजेपी की मेज़ॉर्टी थी 253 वोट्स। वहाँ की जब मैं वोटिंग, वोटर लिस्ट एनलेइस कर रहा था, तो मैंने ये पाया कि 18-100 मुसल्मान घर गोद्रा में ऐसे थे जिसमें एक ही वोटर था, क्या ये पॉजिबल हैं? इसी तरह से आप देख लिए कि धोकला, बोतार, हिमतनगर, हर कॉंस्टिटिवेंसी में 15-20% मुसल्मान घर ऐसे मिल रहे हैं, जिनमें सिर्फ एक ही वोटर कार्ड मुझूद है, अब ये वोट गए कहां? नमबर एक, वोट जाने की वज़ा है शरारत, कुछ लोग हैं जो जानते हैं कि इस पॉलिंग बूट में लास्ट टेम कौनसी पार्टी को ज्यादा वोट मिले और उनके नाम से फॉर्म 7 अपलाई कर देते हैं, अगर मैं चाहता हूँ कि नवीद साब का वोट चले जाए, तो मैं ऑनलाइन जाके फॉर्म 7 फिल कर सकता हामेज साब यहां नहीं रहते, असल में होना यह चाहिए कि बॉलिंग बूट एजेंट जाके वेरिफाई करना है, उसके बाद नाम निकलना है, पर पर नाम निकल जाता है, दूसरी है इग्नोरेंस, ज्यादा तर मुसल्मान दलित तपके किराय के मकान में रहते हैं, वो घ करनाटका में जैसे आप देख रहे थे, हमने पता लगाया कि अथारा लाग मुसल्मान घर करनाटका में ऐसे थे, जिन में सिर्फ एक ही वोटर था, हम लोगों ने एप बनाया और लिस्ट पब्लिश कर दी, जैसे लिस्ट पब्लिश हो गई, आर्टिकल्स आए, कैरवान ड राइफ कंड़ेट किया, तमाम पचास हजार पॉलिंग बूट को पॉलिंग बूट एजेंट्स को भेजा, और का जिनके भी नाम नहीं है, वो वापिस नाम सिस्टम में ला सकते हैं, यह वोटर अप हम लोगों ने बनाया, सिर्फ तीन हफतों में एक वीडियो वरल हो गया और बारा हजार वॉलेंटियर्स, यह कोई पार्टी के नहीं है, आप जैसे सोचल अक्टिविस्ट हैं, स्टूडेंट्स हैं, इन्होंने डाउनलोड किया, और एप में आपको दिख जाएगा कि उनसे घर में वोटर अगायब है, उनके घर तक पहुंचे और उनका वोटर क बनाने में मदद की, सियासत में एक आर्टिकल आथा, एलेक्शन कमिशन जो फिब्रवरी 28 को कह दिया था कि वोटर लिस्ट फाइनल है, बारा लाग नए वोटर्स आड़ हुए, इस प्रॉसस के वज़े से, तो लंदुला बहुत बड़ी कामियाभी है कि बारा लाग वोट सिस्टम में नहीं है, सेप्टेंबर 2nd 2018 के हिजाब से, इंडिया का पॉपलिशन है 135 क्रोर, अगर मुस्लिम परसेंटेज हम लेंगे 14.2%, उसके हिसाब से 18.9 क्रोर मुस्लिम पॉपलिशन है, अक्सर पॉपलिशन ऑफ वोटिंग 62% रहता है, जिनके 18 साल या उसके उपर रह यह तो 11 करोर मुसलमान वोटर्स रहने चाहिए थे, बट उनमें से 3 करोर मिसिंग है, सिमलर प्राब्लम दलिद वोटरों का भी है, दलिद कम्यूनिटी में 4 करोर वोटर्स मिसिंग है, अब यह प्राब्लम है, तो इसका सोलिउशन क्या है, इसका सिंपल सलिशन है, प्ले स् यह missing voters app आप install कर लिजी अगर आप इंस्टाल कर लेंगे तो app में आपके पूरे constituency के polling booth आपको दिखेंगे अगर एक polling booth क्लिक करेंगे तो आपके उसमें कितने गली है और गली में कितने घर है दिख जाएंगे अगर आप एक घर को क्लिक करेंगे तो घर में कितने वोटर हैं दिख जाएंगे तो आप उन घरों पे जाएए जो घर में सिर्फ एक ही वोटर बता रहा है और जब जाएंगे उनको पूछेंगे और आपको पता चलेगा कि उस घर में एक से ज्यादा वोटर मौजूद हैं तो दो मिनिट के अंदर उसी आप के जरीए आप फॉर्म फिल कर सकेंगे पहले मैं वॉलेंटियर्स को कहता था कि आप डिरेक्ली जाए कि एलेक्शन कमिशन की वेबसेट में फॉर्म फिल कीजिए बट मसला यह है कि एलेक्शन कमिशन का अप्लोड हो जाएगा इसी तरह से उनका अड्रस प्रूफ अप्लोड हो जाएगा तो जह से यह चीज आप अपकर देंगे यह डिटेल्स पूरे हमारे बैकेंड में आ जाएंगे हमारे पास हैदराबाद में जो आफिस है वहां से हम लोग वो डेटा को लेंगे और एलेक् अगर एक स्टेज और डूसरे स्टेज के बीच में पांच दिन से भी ज्यादा वक्त अकर लग रहा है तो हम लोग मेल कर देंगे यह औरो को कि इतना टाइम क्यों लग रहा है आपका काट जब तक मिलेगा हम लोग इसको कंटिनियूसली ट्रैक करते रहेंगे अभी तक अल देखिए हम लोगों ने 649 असंबली कॉंस्टिट्यूएंसिस का डेटा अभी तक अप में अपलोड किया है जिससे हिसाब से 34 लाक मुसलमान घर ऐसे हैं जिनमें वोटर काट नहीं है देखिए इस तरह से हम लोगों को रिपोर्ट मिलती है कि किस वॉलेंटियर ने कितने व लोगों का वोटर काट अपलाई किया है आप लोगों को ल Münask ale और यहां जूम ने 656 लोगों का वोटर काट विलेंटिया है मैं आप लोगों से दर्खास करता हूं अगर आज से आप अपनी σंदगी अड़ा घंटा इस प्रोजेक्ट्ट पे यकस्तिंगे तो 1.30,000,000,000,000 मुबाइल नंबर हैं आप मुबाइल नंबर पर राप्ता कर सकते हैं मैं शुक्रिया अधा करता हूं नभी थामिछ सापका जुन्हों ने वह खा दिया बात करने का